दतिया में एक ट्रेक्टर टॉलिस सिंध नदी में गिर गई इस हासे में चाल लोगों की मौत हो गई 18 लोग गनभी रूप से घायल हो गए घायलों को दतिया और गॉलियर के अस्पतालों में रेफर किया गया है दतिया तहसीलदार ने बताये कि बिंड जिले के दबोह के रहने वाले बास्चाह कुश्वा अपने रिस्तदारों और आसपडोस के लोगों के साथ रतनगर माता मंदिर के दर्शन करने गये थे वापसी में साम करीब साड़े साथ बजे दतिया जिले के सेवडा में सिंध नदी के छोटे पुल से उनकी ट्रेक्टर ट्रॉली नदी में गिर गई पंदरा लोग आदे घंटे तक ट्रॉली के नीचे दबे रह सूशना मिलते ही दतिया कलेक्टर संजय कुमार और पुलिस पिसासन के लोग मौके पर पहुँचे ग्रह मंतिरी डॉक्टर नरोतम मिश्रा ने ट्वीट कर हास्ते पर दुग जताया ट्रेक्टर ट्रॉली में सवाल लोग बिंड जिले के दबो थाना छेट के जब खोली बिंडवा गाउं के रहने वाले हैं जो रतनगड की माता के दर्सन करने गये थे माता मंदिर में जवारी चड़ाने के बाद सभी लोग ट्रेक्टर ट्रॉली में लोट रहे थें ट्रेक्टर ट्रॉली का पहिया सिंध नदी के पुल में गड़े में फस गया इसे ट्रेक्टर टॉली अनियंत्रित होका नीचे जागिरी, हलाकि यहाँ पानी नहीं था, टॉली में महिलाओं और बच्चों समेथ करीब 28 लोग सवार थे, हासे को देख लोग मौके पर पहुचे और उन्होंने राहत एवं बचाओ कार्ड सुरू कर दिया, उन्होंने रेस सीता ने अस्पिताल में दम तोर दिया, गनभी रूप से घायल चाल लोगों को गौलिया रेफर किया गया है, सेवडा के रहने वाले राम शंकर नगरिया ने बताया कि पुल का मिंटनेस नहीं होने से छोटे पुल की सड़क जरजर हो गई थी, सिंध नदी पर बना यह पुल पर करीब 20 फिट बार ट्रक्टर टॉली नदी में गिर गई, जिस जगह ट्रक्टर टॉली नदी में गिरी वह किनारा था, सभी लोग नदी की रेट में गिरे, घटना इस्थल से करीब 20 दूर ही सिंध नदी में पानी भरा था, टॉली में सवाल लोग दब गए इतने सुन्दर सुन्दर के निह लाए दुनहन के रूप में चारचांद लगाए गमगड़िया समगड़िया प्यार के रिष्टे को और कहरा बनाए समगड़िया आभुषण का चादू है चाए समगड़िया आभुषण समगड़िया आभुषण